नमस्कार SBT News में आपका स्वागत है पेश राजिसान जोतपूर बिकाने जिले की वड़ी खवरें राजिसान पुलिस मुख्याले ने आदेश जारी किया कि थानों में पूझा स्थल नहीं बनाया जाने चाहिए ADG आवास की ओर से जारी आदेश में यह भी बताया गया कि राजिसान धार्मिक भवा नेवं स्थल अदिनियम 1954 प्रदेश में सावशनिक स्थानों का धार्मिक उप्योग निशिद करता है इस आदेश को देखते हुए लोगों में चर्चा हो गई कि सच्चिवालिया और सवाई मानसिंग अस्पताल भी सावशनिक है ऐसे में क्या यहां बने मंदिर अव्यद हैं? दिन बर आदेश को लेकर गहमा गहमी चलती रही बाद में पुलिस मुख्याले बैक फूट पर आया और सपश्ट किया कि जिन थानों में पहले से मंदिर बने हैं वे यथावत रहेंगे लेकिन नए थानों में बनने वाले पूजा सल पर रोक लगाई गई है राजसान के सरकारी वेक 11 सरकारी स्कूल संचालित करने के लिए शिक्षा विभाग में वार्शी कलेंडर जारी कर दिया है इस बार काफी विलम से जारी हुए इस कलेंडर में सर्दी की छूटियां 25 से 31 दिसंबर तक रखी गई हैं जबकि गर्मे की छूटियां 17 मईज से 30 जुन तक रहेंगी इसके साथ ही हर महिने का कारेक्रम विभाग ने पहले ही तै कर लिया है मादिमेशिक्षा निदेशक कानाराम ने बताया कि इस सतर की स्कूल या बोर्ड की अंतिम परिक्षा के बाद स्कूल फिर से शुरू हो जाएंगे तब बच्चों को अस्ताई रूप से अगली कक्षा में प्रवेश दिया जाएगा बाद में रिजल्ट के अधार पर नई कक्षा में बिठाया जाएगा कस्टम विभाग ने एक बार फिर जैपूर अंतराष्ट्रे एरपोर्ट पर तसकरी का एक किलो सोना पकड़ा है यह सोना यात्री अंडर गार्मेंट और जीन्स के अंदर छिपा कर लाया था आरोपी यात्री डबल अंडर वियर पहन का तसकरी कर रहा था इस सोने को लिक्विड फॉर्मेट में लाया गया था सोना शार जहां से लाया गया है वह एर अरेबिया की फ्राइट से जैपूर आया था जबत किये गए सोने का मुल्या साथ लाक रोपई से जादा है मुख्यमंत्रिय अशोग गहलोत मंगलवार को चुनाव परचार के लिए धरियावद पहुंचे यहां गहलोत ने पहली सभा धरियावद में बीजेपी के गड़ माने जाने वाले लसारिया में की इसे पहले गहलोत बाजपा के पूर विधायक गोतम लाल मीना के घर पहुंचे वहाँ जाकर गहलोत ने समवेधना प्रकड की इस दुरान गोतम लाल मीना के पूत्र कनया लाल मीना से बात भी की सभामे गहलोत ने कहा कि गोतल नाल के यहां बैटने गया तो बीजेपी के नेताओं को तकलीफ हो गई ये सधियों के हमारे संसकार हैं कि किसी की मृत्यू होती है तो ये नहीं देखा जाता कि वो किस पार्टी, किस जाक्ति और किस धर्म का है मानवता कहती है कि संवेदनाई व्रक्त करनी चाहिए जैपूर के शहपूरा इलाके में बदमाशों ने सोमवार देर रात 42 लाक रुपए से भरे SBI बैंक के ATM में आख लगा दी बदमाश लूट की वारदात को अंजाम देने आये थे ATM लूट में सफल नहीं हुए तो उन्होंने गैस कटर से ATM को तोड़ने की कोशिश की इस दुरान उसमें रखे करीब 3 लाक रुपए के नोट जल कर खाक हो गए वहीं पीछे बचे 38 लाक रुपए लूट कर फरार हो गए मंगलवार को वारदात का पता चलने पर शाहपूरा थाना परभारी मौके पर पहुँझे गटना स्कल पर बारेकी से जांच कर आसपास के लोगों से जान करे चुटाई फिलहाल वारदात में कितने लोग शामिल थे इसका पता नहीं चला है कांग्रेस नेता पंदा दिन के अंदोलन में सरकों पर उतर कर गाँ और कस्बों में पैदल मार्च लोगों के बीच जाकर महंगाई के मुद्धर पर केंद सरकार को गहरेंगे यहां अंदोलन 14 नमबर से 29 नमबर तक चलेगा इसे जन जागर अभियान नाम दिया गया है निताओं को ग्राज सुर्स्तर पर जाकर लोगों से बाचित करने का टास्क दिया है बिकानिर में खाद्य पदार्थों में मिलावट करने वालों के खिलाफ वुद्वार से शुद्ध के लिए यूद अभियान चलाया जाएगा जिलाक लगतर नमित महता ने मंगरवार को आयोजित बैठा के दुरान यह नितेश दिये उन्होंने कहा कि आमम बोक्ता को गुर्मत्ता युक्त खाद्य समगरी मिले तता मिलावट खोरी पर प्रभावी अंकुष लगाया जाए इसके मद्दे नजर सभी संबंदित विभाग स्युक्त एवं सतत कारेवाई करे मिलावटी मावा, घी, नमकीन और मिठाई से अधिक से अधिक सेमपल लिये जाएं तता मिलावट पाए जाने की स्थिती में सक्त कारेवाई हो जोद्पु शहर में चोरियों पर अंकुष नहीं लग पा रहा है शहर के पाल रोर सीथ जोदी नगर में बड़ी चोरी हो गई छत के रास्ते रसी के सहारे मकान में उत्रे चोर करीब साड़े चार लाख रूपई की नगत और पंदर लाख रूपई मुल्य के तीस तोला वशनी सोने के जेवर चुडा ले गए मकान मालिक अपने पिता के निधन होने के कार्ण परिवार सहित गांग गया हुआ था मकान मालिक हनुमान राम विश्णोई CISF में करे रत है विखानर में पेट्रोल वे डीजल से जुड़े पंपों पर हर्तास थागित हो गई है जिला परशासन के साथ वारता के बार शाम को सभी पंप खुल गए है जहां से असानी से पेट्रोल वे डीजल लिया जा सकता है डीलर्स एसोशेशन के दर्ख्ष सुर्पत सिंग ने बताया कि त्योहारों को देखते हुए आम आदमे को परशानी हो रही है इससे पहले मंगलवार तो पहर गंगा शहर में एक पेट्रोल पंप खुला तो दूसरे डीलर वहां विरोध करने पहुँच गए ऐसे में डीलर एसोशेशन के सदस्यों को आम राकों के विरोध का सामना करना पड़ा सानिय लोग पेट्रोल की मांग करते हुए नारेबाजी करने लगे बाद में पुलिस ने पहुँच कर मामले के दोनों पक्षों को शांत किया जोदपूर के जिला क्लेक्टर इंदजी सिंग ने मंगलवार को शहर में आयोजित हो रहे प्रशासन शहरों के संघ अभियान का निरिक्षन किया इस दोरान उनोंने शीविर की कर्या प्रणाली को नज़्धीक से देखा और उनमें रही कम्यों को दूर करने के निर्देश दिये साथ ही उनोंने आमजन की समस्याओं को भी सुना उन्होंने अधिकारियों को उन समस्याओं को दूर करने के लिए कहा विकानियर में प्रशासन शहरों के संग अभियान को लेकर सरकार ने नगर निगम, नगर परिशक और नगर पालिकाओं को पट्टे जारी करने के लिए लक्षे अवण्टित कर दिया है नगरियर निकायों को 31 मार्स 2022 तक अवंटित किये गए लक्षे की प्राप्ति करनी है अभियान अब्धी में लगर निगम को 20,000 पट्टे बनाने का लक्षे मिला है निगम 2 अक्टूबर से अब तक 23 दिनों में महज 4 पट्टे ही जारी कर पाया है निगम की ओर से जारी किये गए सबी पट्टे क्रिशी भूमी नियमन से संबन्दित है रेलवे प्रशासन ने जोदपूर रेलवे स्टेशन के पार्किंग स्टेंड के ठेकेदार पर जुर्माना लगाया है उत्तर पश्चिम रेलवे के वरिष्ट जनसंपर का दिकारी गोपाज शर्मा ने बताया कि रेलवे स्टेशन के मुखे द्वार पर पार्किंग स्टेंड संचालित करने वाले ठेकेदार दारा नितायद मापडन के नुरूप सेमाय प्रदार नहीं करने तदा ज्यादा राशी वसूल करने की शिकायत प्राप्थ हुई थी इस पर वरिष्ट मंडल वानेचिक प्रबंदर दिरूमल ने जांच करवाई और पार्किंग स्टेंड के ठेकेदार पर पांच ज़ार रुपए का जुर्माना लगाया है राजेसान में उपनेदा पधिपक्ष राजेंदर राठोर ने पूलिस थानों में पूजा सलका निर्मान निशिद करने के अदेश को धार्मे कास्ता पर चोट बताया है उन्होंने कहा कि राजेसरकार ऐसे तुगला की फर्मान निकाल कर धार्मिक भेदबाव की राश्टितिकर हिंदु धर्म को टार्गेट करने का कुगरत्य कर रही है इंद्रा गांधी राश्ट्रिय मुक्त विश्विद्याले के शेत्रिय केंदर जोदपूर में मंगलवार को सतरकता जागरुकता सप्ता शिरू हुआ जो एक नमबर तक मनाया जाएगा इंद्रा गांधी राष्ट्रिय मुक्त विश्वी द्यालिय शेत्रिय केंदर जोदपूर शिक्षा मंत्राले भारत सरकार के शेत्रिय निदेशक डाक्टर अजय वर्दन आचार्या ने सतरकता जारुकता सप्ता का शुभारम किया डाक्टर अचारय ने स्टाफ को सतरकता प्रतिग्या शपत दिलवाई फिलहाल इस बुलेटेन में इतना ही फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ SPT न्यूज की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नॉटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें